कि आज मैं आपको बताऊंगी ओईल फ्री औलू बैंगे तो फ्रैंक पैन ले लेंगे उसमें हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे एक बारी कटवा प्यास डालेंगे दो बारी कटवे हर इमरीचे डालेंगे अच्छे से रोष्ट कर लेंगे इनको आज मैं आपको बिना तेल के टेस्टी सब्जी के रैसे भी बताऊंगी एक टीस्पून नमक डालेंगे नमक से प्यास किया थोड़ा पानी छोड़ देंगे और एक बा सब्जी हैं पैन के तले पे चिपके नहीं और सब्जी बर्ण ना हो अब हम 500 ग्राम बैंगन लेंगे बैंगन को मैंने पानी में काटा था अच्छा से वाश करके बैंगन डाल दिया हैं इस रेसिपी को एंड तक जरूर देखिएगा और एक पर इस रेसिपी जरूर करके पकाएंगे डग करके स्टीम में अच्छे से पकने देंगे सब्जी को और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बैल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा जिससे मेरी न्यू रेसिपीस की नोटिफिक्शन आपको मिलते रहे अब हम एक टी स्पून गार्लिक पिस्ट डालेंगे एक बार इस तो यह सब्जी बहुत ही टेस्टी बनी थी तो एक बार आप जरूर कीजिएगा इस रेसिपी को अब हम एक टी स्पून हल्दी पावडर डालेंगे एक टी स्पून लाल मेच पावडर डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे बीच बीच में मसाले को पगाने के लिए और वन एंड आफ टी स्पून सुगधनिया पावडर डालेंगे दो पिंच चींग डालेंगे नमक तो हमने पहले ही लाल दिया था अब हम हाफ टी स्पून गरम मसाला डालेंगे अब हम हाफ गलास पानी डाल करके सबजी को डख करके अच्छे सपकने देंगे पैन में अच्छे से साइडों में से हिला लेंगे जिससे की मसाला चिपके ना और एक बार तो ये रेसिपी बनाना बनता है डाइट इस्पेशियल ओइल फिरी सबजी की रेसिपी तो वीक में एक दो बार तो ओईल फिरी सबजी आपको ट्राइ करनी ही चाहिए ये देखिए फ्रेंड से सबजी बन करके रैडी है हम चैक कर लेंगे पूरी सबजी को बनने में एक गलास जितना पानी लगा है ये देखिए फ्रेंड सब्जी अच्छे से पक चुकी है एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ किज़ेगा अब हम बारी कटावा हरादानिया डालेंगे सब्जी में वीडियो को लाइक किज़े सब्सक्राइब किज़े चैनल को और शेयर किज़े